Welcome to my channel. So guys, हमने पिछले video में Hrithik Roshan सर की जो पिछला video था हमारा, उसमें हमने Hrithik Roshan सर की जो आउटलाइंस थी वो पूरी कंप्लीट कर ली है। आज आज की इस video में हम पूरा जो स्केच है वो कंप्लीट कर लेंगे और थोड़ा सा video टाइम लैप्स में रहेगा। So let's start.
Friends, मैंने सब, मैं हेयर्स में शेडिंग कर चुका हूँ क्योंकि उसके लिए मैंने एक पर्टिकुलर video बना रखी है कि आप हेयर्स में कैसे शेडिंग कर सकते हैं। उसके लिए मैंने एक पर्टिकुलर video बना रखी है, आप लोग मेरे चैनल पर जाकर चेक कर सकते हो। सौरभ राज जैन सर की जो फ़ोटो थी उसमें मैंने आपको सिखा दिया, सेम उसी तरह के हेयर्स थे, तो मैंने सोचा क्यों टाइम, ज़्यादा टाइम का video भी नहीं बनाना चाहिए। सो फ्रेंड्स, आप लोग पूरा video ज़रूर देखिएगा। देखिए अभी मैं जो यहाँ पे डार्क एरियाज़ हैं उन्हें ऑप्ट कर ले रहा हूँ। फ़ोटो आपको साइड में शो हो रही है। यहाँ पे जो नए पूरे फेस में जो डार्कर एरियाज़ हैं उनको, और टिश्यू पेपर आप लोग देखिए कैसे फोल्ड करना है। मैंने आपको टूल्स वाली वीडियोस में भी बताया था, इसमें भी बता दिया थोड़ा सा स्पीड करके। और देखिए मैं ज़्यादा टूल्स का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, बहुत आसान है, आप इसी तरह से शेडिंग कर सकते हैं। और हेयर्स के लिए आप मेरा सौरभ राज जैन सर वाला video देख सकते हैं, और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप सीधे वहाँ से जाकर चेक कर लेना और मुझे Instagram पे फॉलो भी कर लेना। गाइस, मेरा नंबर भी आपको कुछ देर में शो हो जाएगा, आप लोग मुझे अपना, अपना स्केच बनाने के लिए भेज सकते हो। बियर्ड्स काफ़ी थोड़े से टफ थे क्योंकि नीचे से थोड़े डार्क बियर्ड्स थे और ऊपर से छोटे-छोटे बियर्ड्स हैं, तो इस मैं इसको शार्प कर लिया पेंसिल को, अब थोड़ा सा आसानी हो सकता है ड्रॉ करने में। देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा बियर्ड्स में तो टाइम भी लगा था और मज़ा भी आया था। बियर्ड्स को मुझे बहुत ज़्यादा फास्ट करना पड़ा, इतना स्लो बनाया था, आराम से बनाना पड़ता है। बियर्ड्स को सबसे ज़्यादा, हेयर्स एंड बियर्ड सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड पार्ट होते हैं एक फेस के, और आपको उसको एकदम टाइम लगा के बनाना चाहिए। जितना टाइम आपके पास है स्केचिंग के लिए दो, और उससे बनाओ। और फ्रेंड्स, अगर आपने इसका पहला tutorial, पहला video जो है वो नहीं देखा है तो जल्दी से जाके चेक कर लो, मेरे चैनल पे आपको नीचे में भी दिख रहा होगा, तो वहाँ पे आपको पहला पार्ट मिल जाएगा, वहाँ से आप आउटलाइंस ड्रॉ कर लेना और उसके बाद इस पार्ट से आके आप पूरी शेडिंग कर सकते हो। देखिए बियर्ड्स लास्ट में कुछ हाईलाइट्स भी देनी पड़ी थी। और ये मेरा होममेड टोमो वन ज़ीरो इरेजर है, अगर आपको जानना है इसको कैसे बनाते हैं तो आप मुझे कमेंट में बोल सकते हो। अगला video अगर आप कोई भी मुझे कमेंट पे बोलते हो तो मैं आपको अगला video उसी पे बता, बना दूंगा। देखिए नीचे से जो डार्क हेयर्स थे उन्हें मैंने डार्क किया, और फिर जो ऊपर में जो लाइट लाइट हैं उन्हें मैं पतले पेंसिल से बना रहा हूँ, या मैकेनिकल पेंसिल जिन्हें आप लोग, कई लोग पेन पेंसिल भी कहते हैं, तो उन्हीं से ड्रॉ कर रहा हूँ। स्मॉल बियर्ड्स बनाने में ऊपर वाले बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई थी, बट आसान मतलब कर लिया <laughs> कैसे कैसे भी करके। आप लोग से नहीं ड्रॉ पाएगा अगर आप एक बिगिनर है तो, फिर भी ट्राई करना। पहला ड्राइंग तो किसी का सुंदर नहीं बनता है। <laughs> मैं आपको एक video बनाऊंगा पर्टिकुलर, उस पर दिखाऊंगा अपने जो स्टार्टिंग से मेरे जितने ड्राइंग है ना मेरे एल्बम में रखा हुआ है, सारा मैं आपको दिखाऊंगा, तब आपको पता चलेगा कि प्रैक्टिस क्या होती है।
देखिए बियर्ड्स में और इधर वाले बियर्ड्स थोड़े ऊपर में जो थे वो थोड़े ज़्यादा मतलब इधर उधर में थे तो उसमें उसमें भी थोड़ा सा टाइम लगा है। लेकिन कुछ भी करके मैंने बियर्ड्स को कंप्लीट कर लिया है। अभी लास्ट में इस पर थोड़ा बहुत और डिटेलिंग है। अभी हम आईब्रो पे आते हैं और आईब्रो पे सबसे पहले मैं फोर बी पेंसिल का यूज़ करके किया। उसके बाद थोड़ा सा सिक्स बी पेंसिल जहाँ पे डार्क एरियाज था वहाँ पे दिया। अब फिर से यहाँ पे टेन, अब यहाँ पे फोर बी पेंसिल यूज़ करके यहाँ पे दे दिया। फ्रेंड्स हमारा स्केच काफ़ी, ये वाला फ़ोटो देखिए मैं ब्लेंडिंग स्टम्प का भी यूज़ कर रहा हूँ, बट आप लोग को, आप लोग वही चीज़ टिश्यू पेपर से भी कर सकते हो। मैंने आपको कई वीडियोज़ में बताया है कि ऐसा कुछ नहीं है। मैं इन, मैं ब्लेंडिंग स्टम्प से काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होता हूँ। टिश्यू पेपर से जो स्मॉल एरियाज होते हैं उसमें मुझे ब्लेंडिंग स्टम्प ही यूज़ करना पसंद होता है, क्योंकि टिश्यू पेपर थोड़ा सा एक्स्ट्रा मॉइस्ट कर देते हैं, बट आप लोग छोटा सा फोल्ड करके यूज़ कर सकते हो। वो मुझे जल्दी जल्दी थोड़ा सा ड्रॉ कर रहा था ना, इसलिए आप लोग देख सकते हो। नोज़ की शेप मैंने काफ़ी हद तक सही बनाई है, बहुत नोज़ की शेप मुझे बहुत अच्छी लगी अपनी। और ये कुछ ज़्यादा ही डार्क हो गई, उसको ठीक कर दूँगा। अभी आइज़ पे आते हैं और आइज़ में आइज़ का जो चार्म है वो बनाते हैं। देखिए एक आई कंप्लीट हो गई है, बस इतना ही करना रहता है आइज़ में। और मतलब डिटेलिंग तो बाद में, ये जो आई लैशेज और आई बॉल है उसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना रहता। मैंने एक जेली रोल पेन से उसमें वाइट हाईलाइट दे दी, आप लोग ऐसे भी रख सकते हो, अच्छा लगेगा। मैं थोड़ा सा सुंदर बनाने के चक्कर में, बट कोई बात नहीं, ठीक है वैसे ही। अभी देखिए फिर से जो डार्क एरियाज थे वहाँ पे मैं ब्लेंडिंग स्टम्प चला रहा था। आईब्रोज़ की शेप मेरी थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी और वो ठीक ही नहीं हो रही थी, इसलिए मैंने सोचा कोई बात नहीं, आप लोग ठीक से ड्रॉ करना, जैसे मैंने आपको उसमें बताया है ट्यूटोरियल में। फ्रेंड्स टी शर्ट ड्रॉ करने में थोड़ा सा टाइम लगा था, टी शर्ट काफ़ी डार्क थी ना इसलिए, बट अभी तो मैं टी शर्ट पे आया ही नहीं हूँ, क्यों बात कर रहा हूँ। <laughs> तो देख सकते हैं हमारा फेस लगभग कंप्लीट हो गया है और अब मस्तिष्क पे आ गए हैं हम लोग। मस्तिष्क काफ़ी स्मॉल थी और ऊपर से मतलब डार्क थी और नीचे से स्मॉल थी, वैसे ही ड्रॉ किया मैंने, देख सकते हो। मस्तिष्क काफ़ी इधर उधर की शेप में थी, बट मैंने एकदम स्ट्रेट ड्रॉ की, मैं मेरे से हो ही नहीं पा रहा था तो स्ट्रेट ही ड्रॉ किया, देख सकते हो। अब मैं लिप्स पे आ गया हूँ। लिप्स काफ़ी आसान थी, बस बीच वाला थोड़ा सा डार्क करना है और उधर, और यहाँ बीच में एक लाइन थी लिप में तो उसको मैंने ड्रॉ कर दिया, उसको थोड़ा सा लाइट कर लेते हैं, हाँ हो गया। और यहाँ पे थोड़ी सी रहती है। फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, इधर जो मैंने ये जो ये वाली पार्ट है ना, लिप्स के नीचे में जो थोड़े थोड़े बाल है ना, वहाँ उसके उसके लेफ़्ट और राइट में मैंने बिल्कुल भी हेयर्स नहीं ड्रॉ किए हैं। ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। मैंने वीडियो बनाने के बाद मैंने इसको ड्रॉ किया क्योंकि बहुत अजीब सा लग रहा था, तब मुझे पता चला। और अभी मैं इस पर शेडिंग कर रहा हूँ टी शर्ट पे।
टी शर्ट पे शेडिंग मैं टेन बी पेंसिल का यूज़ करके यूज़ कर रहा हूँ और देख सकते हो आप लोग। अब टिश्यू पेपर यूज़ किया, ये देखिए अभी इसको थोड़ा सा मतलब छाव आ रही थी, देखिए। और अब इधर वाला जो पार्ट है वो मेरे से हो ही नहीं पा रहा था, ये थोड़ा सा डार्क होता है ना वहाँ पे, वो नहीं बन पा रहा था, तो मैंने पूरा टी शर्ट ही ब्लैक कर दिया। बट कोई बात नहीं, फिर भी अच्छा लग रहा है। तो आप लोग देख सकते हो काफ़ी हद तक मैच कर रहा है टी शर्ट <laughs> टी शर्ट मैच कर रहा है, नहीं ठीक ही लग रहा है स्केच। अब टेन भी पूरे एरिया में शेड करते हैं। अब ब्रश से ब्लेंड करता हूँ, ब्रश से ब्लेंड, टिश्यू पेपर, सब चीज़ यूज़ कर लिया। ये इरेज कर दिया था और पूरा अब इसको ब्लेंड कर दिया मैंने। अब अब ईयर पे आते हैं हम लोग। ईयर पे आपको सिंपल पेंसिल यूज़ करनी है। अब मैं आपको जैसे बता रहा हूँ जो शेप है उस पर, और फिर ब्लेंडिंग स्टम्प आप लोग टिश्यू पेपर भी यूज़ कर सकते हो, मैंने बोल दिया पहले ही, ये देख सकते हो। आपको मेरा नंबर शो होना बंद हो गया, नंबर आपको शो हो जाएगा, तो पहले ही हो गया होगा शायद, तो आप लोग वहाँ से देख के आप मुझे अपना स्केच बनवाने के लिए भेज सकते हो उसी नंबर पे व्हाट्सएप करके, देख सकते हो। और गाइस फ़ोटो भी आपको साइड में शो हो रही होगी, तो उसको देख के भी आप ड्रॉ कर सकते हो। फ़ोटो का लिंक डिस्क्रिप्शन में ऑलवेज दिया हुआ रहता है, आप जाके देख सकते हो। तो पूरा ईयर हो चुका है। अब नेक का पार्ट, नेक का पार्ट हम ड्रॉ करते हैं। अब हम नेक का पार्ट काफ़ी इजी था, इसलिए मैंने उसको थोड़ा ज़्यादा स्पीड किया है, वो कोई भी कर सकता है। आप लोग इतना करने के बाद आपको सिंपली ब्लेंड कर देना है और उसके बाद जो एरियाज़ हैं उन्हें हाईलाइट कर देना है। अभी कुछ हाईलाइटेड एरियाज़ हैं जैसे यहाँ पे, यहाँ पे, और बस हमारा नेक कंप्लीट हो गया। अब बेसिकली हमारी स्केच ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अब बस हमको साइन देना है अपना, साइन कर लेते हैं। साइन कर दिया।
तो गाइस पूरा स्केच हो चुका है कंप्लीट। आपको कैसा लगा स्केच ये कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, और कुछ आपको जैसा लगा, आप कुछ सजेशन देना चाहते हो, एडवाइस देना चाहते हो, ज़रूर दे सकते हो। और आप लोग पहला ट्यूटोरियल जो है उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप जाके देख लो। और उसके बाद आप इस ट्यूटोरियल से आके शेडिंग करना, पूरा स्केच को कंप्लीट करना सीख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, लाइक कर देना वीडियो को और शेयर भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay safe and keep learning. Bye bye.